नमस्कार, मेरा नाम Mohal Lal Suman और मैं प्राथमिक विद्यालय राजापुर बिला गुरसना जनपद झांसी उत्तर प्रदेश में प्रधानाध्यापक के पद पर कार्यरत हूँ। मैं अपने एक आइडिया के बारे में आप सभी को बताना चाहता हूँ, जो आइडिया मेरा हुआ है कोविड नाइन्टीन के समय, कोरोना वायरस के समय, जब पूरे देश भर में कोरोना वायरस फैला हुआ था, बहुत तेज़ी से फैल रहा था, देश क्या पूरे विश्व में फैला हुआ था और उस समय हमारे पूरे देश भर में स्कूल, कॉलेज सारे बंद हो गए थे। तो हमारे विद्यालय के बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे थे और साथ ही और भी अन्य विद्यालय के बच्चे भी स्कूल नहीं जा पाए थे, जिस वजह से उनकी पढ़ाई बहुत प्रभावित हो रही थी और पढ़ाई कर नहीं पा रहे थे। उस समय मुझे एक आइडिया दिमाग में आया, क्यों ना इन बच्चों के लिए कुछ ऐसा कार्य किया जाए जो इन सभी के लिए लाभकारी हो। साथ में जब लॉकडाउन देश में लग गया था तो मैं भी घर से बाहर नहीं निकल पा रहा था। मुझे लग रहा था कि मैं ऐसा क्या करूँ कि सभी से कुछ मुलाकात भी आ, हो सके, बात भी हो सके और मैं उनको कुछ सिखा सकूँ, कुछ बता सकूँ और साथ ही कोरोना के प्रति सभी को जागरूक कर सकूँ। तो ऐसे समय मुझे एक आइडिया आया, जो मेरे आइडिया का नाम था कौन बनेगा LOCKDOWN GENIUS. मैं जी हाँ, मैंने कौन बनेगा LOCKDOWN GENIUS नाम से एक लाइव शो शुरू किया और यह लाइव शो मैंने अपनी फेसबुक आईडी से शुरू शुरू किया। इस को शुरू करने के लिए मुझे सामग्री की कोई विशेष सामग्री की आवश्यकता नहीं पड़ी। बस मेरे घर में यूज होने वाले एक मेरा मोबाइल, एक मेरी पत्नी का मोबाइल, दो मोबाइल से मैं अपने इस शो को लाइव शुरू मैंने किया। लाइव शो में शुरू करने के लिए मैंने सबसे पहले सभी अपने ग्रुप्स पे बच्चों को बता दिया। साथ ही मैंने एफ बी पर पोस्ट डाली कि मैं एक लाइव शो ऐसा शुरू करने वाला हूँ और जो बच्चे पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, घर के बाहर नहीं जा पा रहे हैं, तो वो इस शो से ज़रूर जुड़ें। तो मैंने जैसे ही इस लाइव शो को शुरू किया और उसके लिए मैंने क्या किया कि आ, सबसे पहले क्विज बनाई मैंने अपने मोबाइल से क्विज बनाई और क्विज बनाने के लिए मैंने कुछ ऐप्स का यूज किया और उन ऐप्स के माध्यम से सामान्य ज्ञान की क्विज बनाई, जिसमें हिंदी, अंग्रेजी और विज्ञान, गणित सभी विषय सम्मिलित करके एक पंद्रह क्वेश्चन, कभी बीस क्वेश्चन, कभी तीस क्वेश्चन ऐसी क्विज बनाई। तो ये क्विज लेकर के मैं जैसे ही एफ बी पर आया तो मेरे साथ मेरी दोनों बेटियां मेरे मेरे साथ रहीं। मेरी एक बेटी अंशिका जो ग्यारह साल की है और दूसरी बेटी ऐसिका जो छः साल की है। इन्होंने मेरा साथ दिया और ये प्रतिदिन हमारे लाइव शो में आने लगी। लाइव शो में ए, सबसे पहले क्या होता था कि ए, दोनों का, मेरी दोनों बेटियों का एक गाना होता था। गाना अभी भी शो मेरा चल रहा है। मैं मैं आपको बता दूँ कि मेरा आज लाइव शो ये 212 दिन आज लाइव शो उन्होंने लगातार पूरे किए हैं और मेरा ये लाइव शो 6 अप्रैल से लगातार चल रहा है, एक भी दिन शो नहीं रुका। तो मैं बता रहा था कि मेरे लाइव शो में सबसे पहले क्या होता है कि मेरी दोनों बेटियाँ आती हैं और मैं, और सबसे पहले गीत होता है जो कोरोना के प्रति जागरूक करने के लिए वो गीत होता है, मेरी बेटियों के द्वारा होता है। और उसमें आ, सभी जितने लोग जुड़े होते हैं तो उनसे कोरोना के प्रति जागरूक करने के लिए हाथों को बार बार धुलें, सैनिटाइजर का यूज करें, हमेशा मास्क का प्रयोग करें, घर से बाहर निकलते ही हमेशा मास्क का यूज करें। तो ये पूरी जानकारी प्रतिदिन होने लगी शुरुआत में शो के। तो मेरी बेटी भी और मैं इस शो में सबसे पहले जानकारी लोगों को जागरूक कर रहा था। जागरूक करने के साथ ही इसके बाद मैं एक क्विज शुरू जो करता था वो कौन बनेगा LOCKDOWN GENIUS. लॉकडाउन के समय 6 अप्रैल से मेरा शो शुरू हुआ था। तो इसमें कौन बनेगा LOCKDOWN GENIUS में जैसी क्विज चालू होती थी, प्रश्न उत्तर आते थे, तो जितने लोग हमसे जुड़े हुए हैं तो वो सभी उसके आंसर देते थे। मैं बता दूं मेरे शो में देश भर से कई राज्यों के बच्चे, बड़े शिक्षक, फिल्म कलाकार इस लाइव शो से जुड़े। साथ ही मेरे विद्यालय प्राथमिक विद्यालय राजापुर के अधिकतर बच्चे जिनके पास मोबाइल हैं घर में, वैसे बहुत कम गांव में मोबाइल यूज होते हैं बच्चों के द्वारा, तो जितने के पास है तो वो सारे बच्चे भी मेरे इस शो से जुड़े और उन्होंने प्रश्नोत्तर जो मैं पूछता था तो वे उनके वो उत्तर देते थे, बार बार उत्तर देते थे। और इनमें से जो विजेता बनता था, जो सबसे ज़्यादा प्रश्न के उत्तर देता था, तो उसको हम विजेता घोषित करते हैं और उसको कौन बनेगा LOCKDOWN GENIUS जैसा शो का नाम है, उसको LOCKDOWN GENIUS की उपाधि देते हैं। और जैसे उपाधि उनको मिलती है तो वो बहुत खुश होते हैं और अगले दिन उनको फिर से इंतजार रहता है कि मेरे ये शो शो फिर से आगे दूसरे दिन भी हमें देखने को मिलेगा। इस तरीके से हमारे इस शो में देश ही नहीं विदेश से भी, मलेशिया और दुबई से भी कई लोग जुड़े और उन्होंने भी शो को देखा। मैं बता दूं मेरे को इस शो में कई बच्चों ने तीन हज़ार से चार हज़ार प्रश्नों को अपनी कॉपियों में लिखा और उनको सीख लिया है। और वो इस, इस तरीके से मतलब जैसे कोई बड़ी परीक्षा में उनको बैठाया जाए तो वो भी मुझे लगता है वो बच्चे क्रॉस कर लेंगे, पास कर लेंगे, ऐसा उनके अंदर आत्मविश्वास जागृत हुआ है, उन्होंने ऐसा कुछ सीखा है। और मैं बताना चाहूँगा मेरे शो से बच्चे, अभिभावक और साथ ही फिल्म कलाकार, शिक्षक, शिक्षिका, ये सभी जुड़े रहे और निश्चित रूप से इनको भी इससे शो से लाभ हुआ। और मेरे शो में शुरू करने के लिए या अभी मेरा शो चल रहा है, कोई समस्या नहीं आई अभी तक, एक भी दिन कभी नहीं आई। हाँ, कभी कभी नेटवर्क कहीं कहीं आ, किसी के पास प्रॉब्लम होती है तो थोड़ा सा व्यवधान, वैसे ज़्यादा नहीं, कभी कभी बिलर होता है, लेकिन हमेशा शो बहुत अच्छा चल रहा है, अभी भी चल रहा है। और मैं हाँ मैं आपको बता रहा था कि इससे बच्चे के साथ बड़े अभिभावक सभी इससे लाभान्वित हो रहे हैं और आज भी शो ये चल रहा है। और मैं हाँ बताना चाहूँगा कि मेरे इस शो के लिए, मेरा जो शो हुआ है, इस शो के लिए मुझे आ, बिहार, झारखंड, दिल्ली, उत्तर प्रदेश की कुछ समाज सेवी संस्थाओं के द्वारा सम्मानित किया गया है और मुझे सर्टिफिकेट प्रदान किया गया है, ऑनलाइन सर्टिफिकेट प्रदान किया गया है। मैं बताना चाहूँगा कि मेरे शो का आज 212 दिन पूरा हो गया है और ये शो ऐसे ही आगे भी लगातार चलता रहेगा। मेरे शो में मेरी पत्नी संगीता, जो भी जो भी सरकारी विद्यालय में शिक्षिका हैं, उस, उनका भी मेरे साथ हमेशा सहयोग रहता है और शो में हमेशा हमारा सहयोग करते हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये शो जितनी क्विज अभी तक हुई हैं ये लगातार चल रही हैं और ये आगे भी अभी चलता रहेगा, क्योंकि कोरोना के प्रति मैं जागरूक कर सकूं, मेरा जो उद्देश्य है, मैं अपने उद्देश्य मैं सफल हो सकूं, इसलिए ये शो आगे भी ऐसा ही अभी चलता रहेगा। क्योंकि कोविड नाइन्टीन के समय अभी भी विद्यालय खुले नहीं हैं, बड़े स्कूलों के बड़े बच्चों के लिए खुल गए, लेकिन अभी छोटे बच्चों के लिए अभी भी स्कूल नहीं खुले हैं। तो मेरा अभी प्रयास लगातार जारी है और प्रतिदिन फेसबुक पर एक से दो घंटे का मेरा ये लाइव शो आ रहा है। और मेरे इस नवाचार के लिए आ, मुझे जो प्रोत्साहित किया या मुझे नवाचारों को आगे तक बढ़ाने के लिए जो प्रोत्साहित किया, उसके लिए मैं श्री अरबिंदो सोसाइटी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। साथ ही मैं ZIIEI को भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ और साथ में धन्यवाद देना चाहता हूँ H D F C bank को, जो हमेशा इन नवाचारों को आगे बढ़ाने के लिए हमेशा प्रयत्नशील रहती है। इन सभी को मेरी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। और ये शो मेरा ऐसा ही अभी आगे चलता रहेगा, जब तक कोरोना दूर नहीं हटेगा तब तक मेरा शो भी इसी तरीके से चलता रहेगा और उन बच्चों के लिए जो नहीं जा पा रहे स्कूल वो लाभान्वित होते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार। नवाचार शीर्षक सामुदायिक सहभागिता के अंतर्गत कौन बनेगा लॉकडाउन जीनियस गेम। मैं रंथू साहू, प्रधानाचार्य, उत्क्रमित मध्य विद्यालय, महावीर नगर ऊपर टोला, खलारी, रांची, झारखंड में कार्यरत हूँ। हमारा नवाचार सामुदायिक सहभागिता के अंतर्गत कौन बनेगा लॉकडाउन जीनियस गेम है। जब लॉकडाउन हुआ तब शिक्षा की व्यवस्था दयनीय थी। सभी बच्चे के दिमाग में ये बात बैठ गई थी कि अब मेरा पठन पाठन क्रिया कैसे होगी।
यही सोच अभिभावकों में भी विद्यालय के पोषक क्षेत्रों में भ्रमण के दौरान देखने को मिला। लॉकडाउन होने के पहले हमारे विद्यालय में शुरू से ही कौन बनेगा बेस्ट स्टूडेंट का प्रोग्राम चल रहा था, लेकिन जब पूरे देश में कोरोना जैसी महामारी के कारण लॉकडाउन पूरी तरह से हो गया, तब विद्यालय के पोषक क्षेत्रों में घर घर जाकर स्मार्टफोन का नंबर लिया और विद्यालय का ग्रुप बनाकर सभी को जोड़ा। तुरंत ही दो दिनों के अंदर कौन बनेगा LOCKDOWN GENIUS गेम के बारे में विद्यालय के पोषक क्षेत्रों में जाकर बताया कि जब फेसबुक पर लाइव प्रतिदिन पाठ्य आधारित कार्यक्रम और सामान्य ज्ञान से संबंधित अपने सुपुत्र सुपुत्री के बीच पूछेंगे और विद्यालय तथा प्रखंड के ग्रुप में भेजेंगे तो कैसा लगेगा। सभी लोगों को लाइक कमेंट्स करने को पूछा गया। सभी लोगों में उत्सुकता नजर आई। तो मुझे लगा कि इस गेम के जरिए सफलतापूर्वक कार्य का निष्पादन किया जा सकता है। तब मुझे लगा कि क्यों नहीं अपने घर में उपलब्ध सीमित संसाधनों से ही बेहतरीन रूप से कार्य को किया जाए, ताकि अपने विद्यालय के बच्चों के साथ प्रखंड के विद्यालय के बच्चों को भी लाभ हो। मेरे विचार से सुचारू रूप से क्रियान्वित कार्य हेतु घर के उपलब्ध सामग्रियों जैसे मोबाइल स्टैंड, वाद्य यंत्र, कुर्सी, black white board, chart paper, marker pen, Bluetooth speaker से विद्यालय के बच्चे, प्रखंड के बच्चे, जिला के बच्चे, राज्य के बच्चे के साथ अन्य राज्यों के बच्चों को भी कुछ न कुछ लाभ हो। और लॉकडाउन में बच्चे को खेल के जरिए पाठ्य पुस्तक से ही वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का भरपूर ज्ञान मिल जाए और बच्चे पूरी तरह से आकर्षित हो जाए। तब नए नए गतिविधियां जैसे गीत, नृत्य, क्राफ्ट, कविता, पहेली, रंगोली और पाठ्य पुस्तक से हटकर सामान्य ज्ञान आदि पर भी आकर्षित करने पर ध्यान मेरे मन में आया। इस कार्य को मुझे सिर्फ सामुदायिक सहभागिता के अलावे किसी की अनुमति की आवश्यकता नहीं हुई और न ही किसी अन्य की आवश्यकता हुई। मैंने नवाचार को अमल में लाने के लिए फोन से अभिभावकों को शिक्षा के प्रति धीरे धीरे जागरूक किया। रुझान नहीं लेने वाले अभिभावकों से मैंने सलाह करके उनका समर्थन और सहयोग लिया।
तथा महामारी की स्थिति में अपने नवाचार को सफलतापूर्वक मैं अपने सुपुत्री कृतिका कुमारी, सुपुत्र मयंक कुमार साहू के बीच समय तीन बजे अपराह्न से लेकर चार बजे अपराह्न तक के बीच मास्क, सैनिटाइजर, ग्लव्स तथा सामाजिक दूरी को देखते हुए घर के उपलब्ध सीमित संसाधनों से ही मैंने इस कार्य को शुरू किया, जिसकी तिथि है तेरह अप्रैल 2020। जब नवाचार लागू हुआ तब छात्रों, उनके माता-पिता और शिक्षकों में उतनी उत्सुकता नहीं दिखाई दी, लेकिन जब टीवी, पेपर, सोशल मीडिया में प्रोग्राम आने लगा तब लोगों में बहुत ही उत्सुकता नजर आई और समाज में पढ़ रहे विद्यालय के बच्चों या अन्य विद्यालय के बच्चों के साथ अभिभावकों में सकारात्मक बदलाव भरपूर आया और लाइक कमेंट्स का सिलसिला जारी हो गया और बच्चों ने भी प्रश्न और उत्तर अपने कॉपी में नोट किया और उसे याद भी किया। तब मैं विभिन्न तरह के कार्यों को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन रूप से करने लगा। अब मैं बच्चे एवं अभिभावकों को कम मेहनत में ही बहुत सारी जानकारियाँ दे देता हूँ। अब मैं प्रतिदिन पोषक क्षेत्रों में सामाजिक दूरी को देखते हुए भ्रमण के क्रम में बच्चों के पठन पाठन की क्रिया से संबंधित पूछताछ करता हूँ। अब तो बच्चों एवं अभिभावकों में शिक्षा के प्रति रुझान शत प्रतिशत दिखाई पड़ती है। जब मैं पूछता हूँ कि सभी विषयों का पाठ क्रिया कैसा चल रहा है तो सुनने को मिलता है कि घर या स्कूल में हम लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, इसलिए दिशा निर्देश का पालन करते रहेंगे। तब मुझे अंतिम में एहसास हुआ कि मेरा एक छोटा सा अनोखा पहल कौन बनेगा लॉकडाउन जीनियस गेम से सही में बदलाव भरपूर हुआ और इसी एक छोटे से पहल के जरिए अपने विद्यालय के सभी शिक्षकों के द्वारा पोषक क्षेत्रों में जाकर जहां मोबाइल की व्यवस्था नहीं है, उन गांवों, टोलों, मोहल्लों में भी शिक्षण कार्य किया जा रहा है, जिससे लोग खूब सराह रहे हैं, इसका फायदा उठा रहे हैं, जिससे मेरा भी हौसला खूब बढ़ा है। मैं श्री अरबिंदो सोसाइटी और एचडीएफसी बैंक को दिल से धन्यवाद देता हूं कि हमारे बीच शून्य से सशक्तिकरण का अनोखा पहल लेकर आए, जिससे पूरे हिंदुस्तान को शिक्षा के क्षेत्र में मजबूती मिला। ये अनोखा पहल हमेशा बना रहे, जिसने मुझे ये अवसर प्रदान किया।